Hello dear students, I'm Ranu Malviya, your science teacher from Kabra Memorial Public School, Gadarwara. So yes, uh, आपके मिड टर्म एग्जामिनेशंस हो चुके हैं जिसमें हम चैप्टर सिक्स तक के कोर्स को कंप्लीट कर चुके हैं और उसके एग्ज़ाम्स भी हो चुके हैं। अब हम शुरुआत करेंगे चैप्टर नंबर सेवन से जिसका नाम है getting to getting to know plants. तो यहाँ पर हम प्लांट्स के बारे में जानेंगे ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स में और भी जो उसके पार्ट्स है उसके स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे कि क्या होता है। तो जनरली इसके माइंड मैप के बारे में आप जो कि माइंड मैप इसका ऑलरेडी बना चुके हैं तो इसके माइंड मैप के बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं कि शुरुआती माइंड मैप में देख सकते हैं आप टाइप्स ऑफ प्लांट्स के बारे में दिया गया है, पार्ट्स ऑफ प्लांट के बारे में दिया गया है और स्ट्रक्चर ऑफ अ फ्लावर के बारे में दिया गया है। तो यस, टाइप्स ऑफ प्लांट्स में आप देखेंगे हर्ब्स या श्रब्स, ट्री, क्लाइंबर, क्रीपर, ये सब टाइप के प्लांट्स होते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे पार्ट्स ऑफ प्लांट में जो कि रूट, स्टेम, लीफ, फ्लावर, ये सब पार्ट्स हैं। और स्ट्रक्चर ऑफ अ फ्लावर में आप sepal, petal, stamen and carpel के बारे में देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर सबसे पहले इसके कीवर्ड्स के बारे में बात कर लेते हैं तो आपको आसानी हो जाएगी कि माइंड मैप को समझने में और इस चैप्टर को समझने में। तो यस, ये थोड़ा सा ब्लर है ये पेज, लेकिन आप अपनी बुक में देख लीजिएगा। बात करते हैं सबसे पहले फाइबरस रूट के बारे में। तो यस, यहाँ पर आप देखेंगे many thin roots growing just below the stem, है ना। जब स्टेम के नीचे बहुत सारी थिन या पतली पतली रूट्स ग्रो करती है तो उसको फाइबरस फाइबर की तरह होती है, that is why it is called the fibrous root. अब यहाँ पर हम देखेंगे फ्लोएम के बारे में, जो फूड कंडक्टिंग ट्यूब्स होती है। भाई यहाँ पर क्या होता है, ये पाइप्स की तरह होती है प्लांट में और ये फूड को कंडक्ट करने का यानी फूड को प्लांट के हर पार्ट में ले जाने का काम करती है ये ट्यूब्स, तो इसको फ्लोएम कहते हैं। तो याद रखिएगा, phloem means food conducting tubes होती है। इसके बाद में <clears throat> प्रॉप रूट्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे aerial roots that provide support to the plant. तो ऐसी रूट्स हैं ये प्रॉप रूट्स जो कि सपोर्ट देती हैं प्लांट को, खड़े रहने में सपोर्ट करती हैं। That is why it is called the prop roots. इसके बाद हम बात करेंगे टैप रूट्स के बारे में। तो tap roots generally consist of a thick main root. इसमें एक थिक यानी मोटी मेन रूट होती है और फिर उसमें आप बहुत सारे उसके साथ में आप देखेंगे कि लेटरल रूट्स यानी कि उसमें पतली पतली बहुत सारी अलग अलग रूट्स कनेक्ट होती है। तो टैप रूट्स में एक टैप मतलब ये समझ लीजिए कि एक मेन थिक या मोटा सा रूट निकला होता है और उसमें से फिर बहुत सारे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स निकले होते हैं। यहाँ पर अब हम बात करेंगे ट्रांसपीरेशन के बारे में। ट्रांसपीरेशन क्या होता है? तो release the Water by leaves of the plant. यहाँ पे आप देखेंगे कि जो वाटर रिलीज़ होता है लीव्स से, इसको ट्रांसपीरेशन बोलेंगे। जो लीव्स होती है भाई, जितना पानी यूज़ करना है वो कर लेती हैं, ठीक है। और मतलब यानी प्लांट की रूट से पानी ऊपर साइड चढ़ता है, फिर लीव्स को जितना पानी यूज़ करना है वो कर लेती हैं, और फाइनली फिर यानी लीव्स या प्लांट को जितना पानी यूज़ करना होता है वो कर लेती है अपने फूड को बनाने में, और फिर जो पानी इसमें बच जाता है उसको वो ट्रांसपीरेशन के थ्रू क्या करती है, इवेपोरेट कर देती है, ठीक है। तो यस, जनरली ये ट्रांसपीरेशन को अब मैं और बताना चाहूँगा कि जनरली आपने सुना होगा कि जहाँ पर भी जंगल होते हैं वहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है, जंगलों, जंगली क्षेत्रों में ज़्यादा बारिश होती है। तो वो इसलिए होती है क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे प्लांट होते हैं। अब जब बहुत सारे प्लांट होंगे तो वो क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा ट्रांसपीरेशन करेंगे। बहुत ज़्यादा ट्रांसपीरेशन करेंगे तो इवेपोरेशन ऑफ वाटर ज़्यादा होगा। जब इवेपोरेशन ऑफ वाटर ज़्यादा होगा तो इस एरिया में बादल बहुत ज़्यादा बनेंगे, सही है। और जब बादल बहुत ज़्यादा बनेंगे तो बारिश भी अच्छी खासी होगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि जहाँ पर जंगल होते हैं वहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है। इसके बाद बात करते हैं जाइलम ट्यूब्स के बारे में। तो जैसे फ्लोएम ट्यूब्स क्या करती थी, फूड को कंडक्ट करने का काम करती थी, वैसे ही जाइलम ट्यूब्स जो होती है वो वाटर कंडक्ट करने का काम करती है, है ना। रूट से प्लांट के एवरी पार्ट तक के वाटर को लेकर कौन सी ट्यूब्स जाती है, जाइलम ट्यूब्स। इसको याद रखना है। फ्लोएम की स्पेलिंग होती है P H L O E M और जाइलम की होती है X Y L E M. तो इस तरीके से दो तरीके की ट्यूब्स होती हैं। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर इस माइंड मैप के बारे में थोड़ी सी। तो ये बहुत ही क्लियर तरीके से इसमें दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले पहले बीच में प्लांट लिखा हुआ है, फिर लीव, फ्लावर, स्टेम और रूट्स, ये चारों के बारे में डिस्कशन किया गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ रूट से चलना शुरू करते हैं प्लांट की। रूट में आप देखेंगे कि टैप रूट, चलिए मैं एक मिनट पेन ले लेता हूँ यहाँ पर, जिससे कि मैं इसके ऊपर सर्कल कर सकूँ। यस, ये रूट्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि टैप रूट होता है और फाइबरस रूट होता है। तो टैप रूट मैं अभी आपको बता चुका हूँ, एक टैप टाइप का निकला होता है और उसमें छोटे-छोटे ऐसे इस तरीके से हेयर निकले होते हैं, तो इसी को कहेंगे क्या, टैप रूट। और फाइबरस रूट जनरली ऐसी फाइबर फाइबर जैसी रूट्स होती है, तो यस, इसको कहेंगे फाइबरस रूट। दो तरीके के रूट है। यहाँ पर आप देखेंगे रूट के फंक्शन दिए हुए हैं, एंकर द प्लांट, प्लांट को एंकर करके रखती है, है ना, मतलब ज़मीन पर अच्छा खासा धंसा कर रखती है जिससे कि प्लांट गिरते नहीं है या टूटते नहीं है। इसके अलावा absorb water and plant nutrients, plant nutrients और वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम भी करती है क्या, रूट्स। इसके अलावा फूड स्टोरेज का काम भी करती है। फूड स्टोरेज आपने देखा होगा कई सारे ऐसे रूट्स हैं जो कि अंदर ज़मीन के अंदर से निकलते हैं और वो फल के रूप में हम उसका यूज़ करते हैं, कंदमूल या फिर आपने जनरली सुने होंगे ना। ये सब क्या है? ये सब है फूड स्टोर करने वाले रूट्स है एक प्रकार के, ठीक है। And provide support, yes plant को सपोर्ट प्रोवाइड करती है, जैसे कि प्लांट अच्छी तरह से खड़ा रहता है। चलिए इसके आगे हम बात करते हैं, रूट से अगर थोड़ा सा ऊपर चले तो बनता है फिर क्या, स्टेम। तो स्टेम में हम देखेंगे यहाँ पर क्या क्या होता है। तो स्टेम को आप देखेंगे तो ये क्या करता है, supports leaf flower and fruits. Yes, इसी स्टेम में लीफ फ्लावर एंड फ्रूट्स लगते हैं तो उनको सपोर्ट करने का काम क्या करती है, स्टेम करती है। इसके बाद में आप देखेंगे कि क्या होता है, store food water, sorry food और वाटर को स्टोर करने का भी काम करते हैं ये, हाँ। एंड इसके अलावा प्रोवाइड सपोर्ट और सपोर्ट प्रोवाइड सपोर्ट यानी सपोर्ट भी प्रोवाइड करती है प्लांट को। इसके अलावा जाइलम एंड फ्लोएम ट्यूब्स यहीं पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। Transport water and dissolve plant nutrients to all parts. और फ्लोएम क्या करती है, transport food to all parts of the plant. तो इस तरीके से जाइलम एंड ट्यूब ये दोनों जाइलम एंड फ्लोएम ट्यूब्स अपना अपना काम करती है। इसके बाद में हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं फ्लावर के बारे में, ठीक है। फिर हम चलेंगे लीफ की तरफ। तो फ्लावर में आप देखेंगे यहाँ पे जनरली आप देखेंगे कि सेपल एंड पेटल तो दो चीज़ें होती है। जैसे कि मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि मान के चलिए ये है आपका एक प्रकार का फ्लावर, ठीक है, ये बना दिया मैंने रोज़ फ्लावर, ठीक है, और ये निकाल दी नीचे ये मैंने दो, ये ग्रीन कलर की जो निकली होती है और इसमें ये होती है टंडी, ठीक है। तो यस, आप यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो आपकी निकली हुई है दो नीचे ग्रीन कलर की, इसको क्या कहेंगे, इसी को कहेंगे सेपल, सेपल कहेंगे। और ये जो पंखुड़ियाँ होती हैं इसको कहेंगे क्या, पेटल्स। तो इस तरीके से ये सेपल एंड पेटल्स दो होती हैं, ठीक है। तो ये फ्लावर का मेन चीज़ होती है। इसके बाद में आप देखेंगे कि इसमें दो तरीके से आप देखेंगे, male reproductive system and female reproductive system होता है। आगे जब हम फ्लावर को डीपली डिस्कस करेंगे तो उसके बारे में देखेंगे। जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसमें stamen, anthers and polygrains, pollen grains होती है, और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होता है stigma and style, ovary and ovule, ये सब इसके पार्ट होते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। तो इन सारी चीज़ों के बारे में जब हम चैप्टर के दौरान फ्लावर के बारे में डीपली डिस्कस करेंगे तो और ज़्यादा डिस्कस कर लेंगे, बस आप इन वर्ड्स के बारे में अवेयर रहिएगा। आगे चलते हैं, लीव्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि लीव्स क्या-क्या करती हैं। तो yes, leaves store food, food store करने का काम करती हैं, प्रोवाइड सपोर्ट, ठीक है, टेंड्रिल्स है ना। तो टेंड्रिल्स जनरली इस तरीके का आपने कभी देखा होगा प्लांट में, इस तरीके का स्प्रिंग की तरह टेंड्रिल्स होते हैं, वो भी हम चैप्टर के दौरान देखेंगे।
तो फूड स्टोर करने का काम करते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करते हैं। ट्रांसपीरेशन, अभी हमने देखा ट्रांसपीरेशन इवेपोरेशन ऑफ वाटर करती है लीव्स, और प्रोड्यूसेस फूड और खाना बनाने का भी काम करते हैं। लीव्स को ही क्या कहा जाता है, प्लांट का किचन भी कहा जाता है, क्योंकि लीव्स में ही जनरली जो प्लांट होते हैं वो खाना बनाने का काम करते हैं, तो इसलिए ही लीव्स को ही क्या कहा जाता है, kitchen of the plant, plant का किचन कहा जाता है। तो यस, इस तरीके से ये माइंड मैप था बच्चों। तो इसके बारे में और भी ज़्यादा डीप डिस्कशन हम चैप्टर के दौरान करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा ध्यान से। और, अ, मैं भी आपको इसके दौरान कुछ काम दिया करूँगा तो वो आपको भी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें आप वैसे भी जानते हैं। ठीक है, तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के अपना ख्याल रखिए बच्चों और ख़ुश रहिए, अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए और इस कोरोना के दौरान अपने आप को सेफ रखिए। थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।